Hey welcome back to channel. कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब सेफ हो गए। आप में से काफ़ी लोग इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स कर रहे हैं एंड काफ़ी आपके दिमाग में चीज़ चल रही है कि क्लास टेंथ का सीबीएसई बोर्ड का रिजल्ट कब आने वाला है। एंड हमेशा मैं आपको हमेशा जब भी मैं इस टाइप की वीडियोस लाता हूँ आपको पता है मैं ट्रेंड्स के अकॉर्डिंग एंड डेटा के अकॉर्डिंग आपको चीज़ें बताता हूँ एंड मेरी प्रेडिक्शन नाइनटी करेक्ट ही रहती है, चाहे कितनी भी प्रीवियस वीडियोस आप मेरी उठा के देख लो, ठीक है। एंड आज हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ का रिजल्ट फॉर ट्वेंटी आपका कब आने वाला है। बहुत ही बेसिक बेसिक डेटा डिस्कस करेंगे। जनरल इलेक्शंस, लोकसभा इलेक्शंस की वजह से क्या रिजल्ट पे कोई अंतर का कोई फर्क आने वाला है कि नहीं आने वाला, एंड जो आपकी डेट निकल के आ रही है कि बारह मई को आने वाला है, क्या कितनी लगभग ही करेक्ट है, पूरा आपको आज मैं इस वीडियो के अंदर समझाने वाला हूं। नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो अपने सभी दोस्तों के अंदर। अब हम यहाँ पे बहुत प्यारी प्यारी वीडियोस लेके आपके लिए आने वाले हैं, बस अच्छा अच्छा कंटेंट आने वाला है, तो सब्सक्राइब करके रखो। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर फॉलो कर लो, जाके सब्सक्राइब कर लो, वहीं पे अपडेट्स आते हैं वीडियो से रिलेटेड। मेरे Instagram को फॉलो करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। विदाउट एनी फर्दर इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अब मैं आपके साथ डेटा डिस्कस करने वाला हूँ। ये देखिए, मैंने आपके लिए एक डिफरेंशिएशन बता बनाया है। ये भाई आपके लिए कोई नहीं करेगा, बट मैंने आपके लिए कोशिश करी इसी कई सब चीज थोड़ा एनालिसिस डेटा के अकॉर्डिंग करने के लिए। देखो, सबसे पहले अगर मैं ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी फोर का छोड़ दो, ट्वेंटी नाइनटीन का देखते हैं पहले। ट्वेंटी नाइनटीन का अगर मैं जनरल इलेक्शंस देखूं, जनरल इलेक्शंस देखूं तो ये लगभग ग्यारह अप्रैल से नाइनटीन मई के बीच में हुए थे। बट अब आप सोच रहे हो कि मैं आपको क्यों बता रहा हूं, आप ये देखो कि क्लास टेंथ का जो पेपर हुआ था उस समय हुआ था इक्कीस फरवरी से लेकर उनतीस मार्च को, ठीक है। ये भी छोड़ो, आपका रिजल्ट कब आया था? रिजल्ट आपका आया था छह मई को। छह मई को। इलेक्शंस कब थे आपके? ग्यारह अप्रैल से उन्नीस मई, और रिजल्ट कब आया आपका? छह मई। तो रिजल्ट आपका इलेक्शंस के बीच में आया। तो क्या आपको लग रहा है इससे कि कोई फर्क पड़ा आपका रिजल्ट पे? कोई फर्क पड़ा इलेक्शन से? नहीं पड़ा। अगर फर्क पड़ता तो आपका रिजल्ट इलेक्शंस के बाद आता, नहीं, आपका जो रिजल्ट है वो इलेक्शंस के बीच में ही आ गया। लगभग अड़तीस डेज के बाद आपका रिजल्ट यहाँ पे आया, ठीक है। अगर एक मैं एवरेज ड्यूरेशन निकालूं, उससे पहले आप ट्वेंटी एटीन का रिजल्ट देखो, दो हज़ार अठारह का रिजल्ट जो इलेक्शन से एक साल पहले का रिजल्ट था, उस समय नाइनटीन में इलेक्शन हुए थे, अब एक साल पहले का जो रिजल्ट आया था फोर्टी फोर डेज के बाद आया था, ठीक है। तो एक एवरेज ड्यूरेशन निकालूं तो लगभग तीस से चालीस दिन का हम यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली पिछले कुछ पाँच चार पाँच सालों से डेटा हम देख रहे हैं एनालिसिस के अकॉर्डिंग, ठीक है। बट अगेन मैं यहाँ पे कोशिश करता हूँ, ये जो डेटा है फोर्टी, आप forty five, forty five, forty four days ही मान के चलो, ठीक है, फोर्टी फोर डेज के बाद रिजल्ट आता है, ठीक है। इससे हमें एक चीज़ क्लियर हो गई, ट्वेंटी नाइनटीन के इलेक्शंस की वजह से हमें क्लियर हो गया कि रिजल्ट आपका छह मई को आया, इलेक्शंस के बीच में आया, तो क्या इलेक्शन से कोई फर्क पड़ा रहा? नहीं जी, इलेक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ रहा इस चीज को। तो मतलब अगर आप ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के डेटा पे मैं अब आऊँ, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के जनरल इलेक्शंस कब होने वाले हैं आपके? होने वाले हैं नाइनटीन अप्रैल से एक जून के बीच में। तो क्या संभावना है कि एक जून के बाद रिजल्ट आएगा? नहीं, ये इसी के बीच में रिजल्ट आने वाला है। उन्नीस अप्रैल तो ऑलरेडी हो चुकी है, बीच में कौन सा महीना पड़ रहा है? मई पड़ रहा है। मई पड़ रहा है, नहीं पड़ रहा? मई पड़ रहा है, चलो ठीक है। मई में भी कब आने वाला है या मई में आएगा भी नहीं आएगा, ये भी डिस्कस करते हैं। आइए, क्लास टेंथ का जो आपका पेपर हुए वो हुए फिफ्टीन फेब से लेकर तेरह मार्च के बीच में हुए हैं कि नहीं हुए? थर्टीन मार्च के तक हुए आपके, ठीक है, थर्टीन मार्च तक। एंड अब अगर मैं यहां से अप्रॉक्सीमेटली थर्टीन मार्च से ये डेटा के अकॉर्डिंग मैं फोर्टी फोर डेज मानूं या फिर फोर्टी डेज मानूं, तो ये जो आपकी डेट निकल के आती है लगभग, वो लगभग आपकी निकल के आती है आपके अप्रैल के अंदर 20 अप्रैल के बाद की डेट आती है, ठीक है, 20 अप्रैल के बाद की डेट आ रही होती है। मतलब मतलब अगर मैं आपको यहाँ पे बात करूँ रिजल्ट की, अगर मैं एक अप्रॉक्सीमेटली आपकी डेट निकालना चाहूँ, मतलब मैं एक पूरा आपके एक एवरेज लेके चल लेता हूँ आपकी, ठीक है। ये हो गया आपका end of April, end of April से लेकर आपके फर्स्ट वीक ऑफ मई, दिख रहा है नहीं दिख रहा? दिख रहा होगा, ठीक है। ये मैंने आपके लिए डेट निकाली है एंड ऑफ अप्रैल। आपका एंड ऑफ अप्रैल कैसे हो सकता है? ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल के बाद से, मतलब आखिरी हफ्ता जो आपको ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल, आप ट्वेंटी सिक्स अप्रैल के बाद आप जो भी मानो, उससे लेकर first week of May maximum extend करना चाहिए, क्योंकि ये जो आपका डे आपका लगभग अप्रोक्सीमेटली आ रहा है वो आपका आएगा 44 डेज आप मानो या फिर 30 टू 40 डेज मानो, इसी के बीच में आपका डेटा आने वाला। और ये पूरा ट्रेंड एनालिसिस के अकॉर्डिंग है, कोई भी मैं फालतू की ऐसी आके कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, ये हम एनालिसिस करके बैठे हैं यहाँ पे चीज़ों का, ठीक है। और ये याद रखना, हमने और सालों की भी एनालिसिस किया, उसमें लगभग तीस से चालीस दिन ही आ रहा है, तो अभी तीस दिन तो ऑलरेडी हो चुके हैं, तो हम यही एक्सपेक्ट। और हाँ, पंजाब का जो पंजाब बोर्ड है उसका क्लास टेन का रिजल्ट ऑलरेडी यहाँ पे आज डिक्लेयर हो चुका है जब ये वीडियो पढ़ रही है, ठीक है। तो ये याद रख लेना आपका, अब इसके बाद यूपी बोर्ड का आएगा, फिर सीबीएसई बोर्ड का आएगा, तो ज्यादा दिन नहीं रह गए। कोशिश यही है कि दस से पंद्रह दिन के अंदर आपका रिजल्ट आने वाला है। फर्स्ट वीक ऑफ मे हम मैक्सिमम एक्सटेंड कर रहे हैं और एंड ऑफ अप्रैल में भी आपका इसी महीने भी आपका एंड में आ सकता है। तो प्लीज ये आपकी कुछ डेट्स होने वाली हैं। आई होप कि तुम्हें समझ में आ गया होगा। ये जो डेटा है तुम्हें सामने दिख रहा है, कोई इसमें हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट तुम यहाँ पे देख सकते हो ये जो हमने डेटा एनालिसिस किया है ये पूरा आपके सामने है, दोनों का कंपेरिजन। तो इलेक्शन की वजह से तो कोई फर्क पड़ नहीं रहा, एक जून के बाद तो नहीं, उससे पहले आने वाला है, मतलब आपका मई के अंदर आने वाला है, ऐसा लोग बता रहे हैं बारह मई को, पर हमारी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से एंड ऑफ अप्रैल भी ये डेट हो सकती है, क्योंकि फर्स्ट वीक ऑफ मे तक एक्सटेंड करता है। होप कि तुम्हें डेफिनेटली ये वीडियो पसंद आई होगी। मैं और आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता इस चीज पे, क्योंकि यहाँ पे हमने डायरेक्टली आपके सामने एनालिसिस रख दिया। एक बार एनालिसिस रख दो ना आपके सामने, तो आपको वहीं आपको आपको समझ में आ जाएगी कि प्रेडिक्शन कितनी यहाँ पे करेक्ट हो सकती है गाइस, ठीक है। आई होप कि डेफिनेटली वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना भूलें, Instagram को फॉलो कर दे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और टेलीग्राम को जाकर फटाफट सब्सक्राइब कर दे, वहीं पे अपडेट्स आते हैं हमारी अपकमिंग वीडियो से रिलेटेड। तो ये एनालिसिस पसंद आया ना तो मेरे Instagram को फॉलो कर दे, लिंक डिस्क्रिप्शन में। बहुत प्यारी प्यारी तुम्हारी रील्स डल रही है और बहुत अच्छा कंटेंट आने वाला है हमारे इस चैनल पे, सब्सक्राइब करना ना भूलो। और इलेवंथ के लिए तो बहुत प्यारे प्यारे कंटेंट ऑलरेडी पढ़ रखा है और आ भी रहा है, तो टेंथ वाले जो बच्चे इलेवंथ में आ रहे हैं तो ये चैनल तो आपके लिए बेस्ट है, सब्सक्राइब मार लेना। बाकी नोट्स भी आपके इलेवंथ में आपको सब पड़े हुए हैं हमारे ना, तो नोट्स की भी चिंता मत करो, सबका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी से तैयारी शुरू कर दो अपनी, ठीक है, पढ़ाई है ना इलेवंथ की। बाकी रिजल्ट आपको मैंने बता दिया है। आई होप तुम्हें ये वीडियो आई होगी पसंद, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो स्टे गुड बाय बाय।